स्वागत है दोस्तों एक वर नए ब्लॉग पे चैनल पे आज का यह जो रोट्रिप होने वाला है यह आज जैपूर से उदैपूर हो रहा है तो जो भी लोग जैपूर से उदैपूर जा रहे हैं या फिर कहें के दिली, गुडगाओ, हरियाना, पंजाब से जैपूर होते हुए उदैपूर की तरफ जा रहे हैं या जैपूर, पुशकर, अजमेर, उदैपूर ऐसा कुछ प्लान कर रहे हैं या फिर और फृदर प्लान कर रहे हैं बडोधा, बॉम्बे, कोवा, साउथ और जैपूर और उदैपूर ले थे उनके लिए आज इंपर्टेंट ब्लॉग होने वाला है रिवर्स भी है बॉंबे से कोई ले लद्दाग जाना चाहता है वाया उदैपूर जैपूर तो वो उनको उदैपूर से कोई पंजाब हर्याना दिल्ली साइड जाना चाहता है या आगरा आज जो साथ हैं ब्लॉग में कह सकते हैं कि सबसे खास मित्र हैं अभी तक उनको इस ब्लॉग इस चैनल पर और इस ब्लॉग पर आते आते काफी समय लग गया अब आएं भाई तो आभी लेंगे उसको चलेंगे पिर आपको दिखाएंगे यह जैपूर से उदैपूर का कम् मुझे कुछ कहां में उदैपूर और भाई को हम्दाबाद चाना था तो मैंने का आदेरस्ति मैंने डॉप कर देता हूं आगे आप निकल लेना तो एक ट्रिप प्लान हो गया है और जो आज आज जो रूट ले रहे हैं हम लोग बेसिकली जैपूर किशंगर्ड भीलवाड हो के यह रूट है उदैपूर का दिखाएंगे आपको पुरा रोट डिटेलना है कि जैपूर से उदैपूर के आज की रोट ट्रिप है इसमें तो मैं ड्राइवर सीट पे नहीं बैठा हूं कि एक बाही जो सालवर से ड्यू था आज बोड पर आया है तो उसको मैंने बुलई है गाड़ी तुई चलाएगा शेफ क्वलकम डू द़ बोड जैए आज का जो रूट हम लोग ले रहे हैं बिसिकली जैपूर कि शनगाड कि शनगाड टोल निकल के लेफ्ट लेंगे अजमेर आज नहीं आएगा अगर और फिर वहां से बीलवडा होते हुए अगर आप लोग जैपूर से या जैपूर के पीछे से दिली गुडगाओं या अग जर्नी में पुषकर अजमेर भी डेस्टेशन है तो फिर आप जो आप जैपूर पुषकर अजमेर ब्यावर होते हुए तो पुदैपूर का रूट ले सकते हैं आपकी रोड ट्रीप और शांदर हो जाती है जब रोड ट्रीप के साथ-साथ नजारे बहुत बढ़िया उस टाइप के गाने चल रहे हो तो इस गाने ने तो माहूल ही बना दिया है बज्यूर किशनगर तो निकल गया है और फिर अपना तो वही एक ठीकाना है काफे में स्टो क्यूकि इसके आगे पता नहीं इसी काफी मिलेगी के नहीं मिलेगी तो इस ठीकाने पे अभी हम दूरू करें तो क्या हुआ भाई अभी तो सुरुआत है खाली इस बाई, इस भी आगे में अपने ठीकाने में अपनी तो यह की दुकार है कौफी लेंगे लियू पड़े यह से ईसे जिसे निकल पड़े के बाद भाद क क्स बोह रहीे है ingenद तो कुछ तो बोल्ड़े हमें कुछ ड़तिक को आन्लाइन तो इतने दिन भाद क्यू आया तक मैं लब तेको पहले आना था आप क्यों आ रहा है ऐसे कुछ भी कि भूलेगा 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 इसलिए बहिया तुमको आते रहना पड़ेगा ब्लॉग में तब जागे तुम बोलेगे जैपूर से उदैपूर के रूट पर जैसे ही आप किशनगड निकलेंगे किशनगड निकलने के बाद ये एक डाइवर्जन आता है जिसमें लेफ्ट में नसीरावाद पता रहा है सीधा अजमेर है अब हम लोग ये लफ आण रूट लेंगे क्योंकि यही बिलवड़ा होके जा रहा है अजमेर हम नहीं जा रहा है और उदैपूर जाने का अगर आप अजमेर नहीं प्लान कर रहे हो तो उदैपूर जाने का भी एक बड़ीया रूट है कि फिलाल तो हम लोग लेके बीलवड़ा हो के जा रहे हैं हुदैपूर का रूट ले लिया है अगर राजमेर और पुशकर आपके प्लान में नहीं है तो यह रूट बैस्ट रहेगा आपके लिए किशनगर वाला टोल निकल के हाड़ली एक डिड़ किलोमेटर के आगे से हैं अभी हम लोग यह वाला रूट ले रहे हैं जो कि एमदाबाद, मुम्भाई, मुदैपूर के लिए सूट करता है इस टाइप के रोड है, यह जब से किशनगर से हमने लिया है, शिक्स लेन रोड है और बड़ा ही मस्त रोड है, मजा ही आरहा है इस पर गाड़ी एकदम बिल्कुल फर्स क्लास चल रही है, आप क्रूज लगा के चला सकते हो गाड़ी इस रोड पर कुरा रहा है तोल याद ही कर रहे थे और तोल आगे है इस रूट पर आ रहे हैं तो बड़ा नेगिटिव चीज है कि इस पर रेश्टोरन इस वगेरा काम है फिलाल लोगों को यह मिलाए 79 कर चाही के लिए रुके हैं देखते हैं किशनगर से पहले जो कौफी पिया उसके बाद सब्सक्राइब बीलवड़ा आगे हैं वहां तक तो कुछ है नहीं कि बीलवड़ा बाइपास से हम लोग निकल गए वो 79 करके रिजॉर्ट जो रेस्टोरेंट जो रुके थे चाहे लिए काम चला हो रेस्टोरेंट है इसमें चाहे पी जा सकती है वहां यह मलब इस रूट पर रेस्टोरेंट नहीं है फिलाल बीलवड़ा निकल गए है चित्तावड़ दिखा रहा है तीसे किलोमेटर और अरूंड 700 किलोमेटर के असपास दिखा रहा है उधैपूर रोड बहुत शानदा रोड रोड का कोई अलया चैपूर नहीं जुक्ता रहा है प्रणाव मूड़ी बना दिया मिल्कुल आ जो लोग निकल रहे हैं चित्तावड़ करण के पाई-पास से बहार बार से निकल रहे हैं अभी पहुंचेंगे थोड़ी देर में उदयपूर चित्तोड रहें के साइड में उदयपूर चित्तोड कर निकल जाने के बाद मला यह रोड पूरा ही बहुत बढ़िया रोड है अगर जैपूर से उदयपूर आ रहे हैं तो मस्रिकमंडेड है खली रेस्टोरंट वाला एक पार् जो चले ते साढ़े साथ बजे सुगे अभी थक टोटल ट्रेवल टाइम हो गया है माज मेंटे सैंथिसमेंट 370 किलोमेटर सेल्टोस पेट्रोल 16.4 का अवरे दिया है और पचास किलोमेटर के आसपास 50 प्लस किलोमेटर और बचे है च्छे गंटे के आसपास तो जरनी टाइम लग रहे हैं और वाया बीलबाडा और वाया ब्यावर की रूट पे एक डिफरेंस है यहां पे टोल हायर साइड है और वहाँ पे टोल काम है लेकिन ये इस लेन रोड है और वो कहीं कहीं तू लेन रोड है प्लस सिंगल रोड दिये थोड़े बोड पैच में किलोमेटर उतना ही पड़ता है इसको जैसे जरूत वैसे प्लान कर सके है हम लोग अब उदैपूर में एंटर करने वाले यह दबोग वाला एरिया है जहां युदैपूर का एरपोर्ट है और दिन के बज़रें डाई आचें डल्रूची है युदैपूर से उदैपूर चएगंटे लगता है जैपर उदैपूर का यह सिक्स लेन रूत है और बहुत ही शांदार है तो अधों ज्यादा कट्स नहीं है जहां ज्यादा कट्स है रोड में हुहां पर इनोहां ने बरिकेडिंग कर रही है पर्मान स्पीर मेंटेन करके चल सकते हैं ज़िए इस टाइम की बेरिकेटिंग अलगी है तुसी तरफ ही और आप इसलिए क्रूज में लगा दिए गाड़ी हंडेड पर एटी पर जो भी आपको सुन करता और गाड़ी बस बिल्कुल बिल्रास मक्खन की तरह निकलती जाएंगी बहु कर दो गाड़ी चलाने में मया आगा तो अगर कोई भी इस रूट से आ रहा है ना एक चीज जरूर करिए गार अपनी प्ले लिस्ट गानों की तैयार रखेगा क्योंकि मया डबल हो जाना है गाने सुनते सुनते इस रूट पर गाड़ी चलाने के लिए आग बंद कर गया आ अब है अरूट दिखा रहा है तो आप समझ सकते हैं चे गंटा शाड़े चे गंटा लगा है अम लोगों को लेकिन लोग आये बड़े आरहां से तो चे गंटे में बहुत आरहां से चार सो पंद्रा किलोमेटर के आसपास कवर किया सकता है उद्र अधर पुरा और इस 420 किल बहुत कमफर्टेबल है तो पता नहीं लगता अच्छे रोड के लिए थोड़ी सी कीमत तो हो देरी पड़ेंगे एंट्री में उद्रेपुर की में जैसे ही पाड़ी निकलते ना पूरा शहर इसमें दिखने लगता है पहाड़ी के बीच में से उद्र शेर दिखते हुए अब हम उद्र कि गलियों का आनन्द ले रहे हैं जलत सब्सादी है उद्र बूम नहीं जखते हैं अज का हमारा मकसद था उद्र की साथ लोकल उद्र चोटी चोटी पाड़ी ओं पर बसा हुआ है जो तो खो गया है तो खो अज सब्सक्राइब डाइब आज दो तो अगर जो को ने डिसाइड गया सजंग्र मांसुन पैलेस विजिट करके करने का उदयपूर आये तो एक डेस्टिनेशन अपना कर ले बहाई अपना गया टिकिट लेना है हम लगें अलाइन में हम लोग है अभी सजंग्र पैलेसे हैं वहां से उदयपूर का नजारा है है सजंग्र पैलेस मांसुन पैलेस भी बलते हैं इसको पूरा उदयपूर का नजारा सामने फते सागर लेक सजंग्र पैलेस है यह मांसुन पैलेस बारिश के समय में यहां पर बादल और बारिश के मौसम को देखने का अपना ही मज़ा है इसलिए इसको मांसुन पैलेस भी बलते हैं और यहां पर एक जैम्स मांड की मूवी की भी शूटिंग हुई है अक्टोपसी के कुछ सीन यहां सूट हुए है बहुत ही अच्छी जगे पे लोकेटेड है बड़ा ही सुनदा है देखने में आसपास नेचर पहाडियां देखने में बड़ा ही मज़ा आता है इसको हुदैपूर के पास में है चार-पास क्लोट रहे है शेहर के अंदर ही आ अच्छे यूटूबर के लिए कुछ नहीं करना होता है इसमें बस जो आपकी जो वह ना बगवान एक दी है उसको सांती से सांत सबहाओं के साथ खिल खिलाते चैरे के साथ हमेंसा हिलाते रहना है वह नहीं बताना है अच्छे बताना है